Hello everyone, welcome to my channel learning with Dr Simpi. और आज मैं आपको Haryana state board of technical education का जो न्यू नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में बताने जा रही हूँ। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हो तो जल्द से जल्द आपको मिल जाए। सबसे पहले जैसे कि बच्चे बहुत परेशान हैं कि तो उनके जो एग्जामिनेशन हो रहे हैं वो ऑफलाइन मोड में हो रहे हैं और वो चाहते हैं कि ऑनलाइन मोड में हो, लेकिन मैं बता दूं कि संभावनाएं बहुत ही कम हैं कि आपके एग्जाम ऑनलाइन मोड में हो। एग्जाम जो होंगे वो ऑफलाइन मोड में ही एग्जामिनेशन होंगे। और बच्चे ये चाह रहे थे कि डेट शीट में उनके गैप दिया जाए, तो इसलिए रिवाइज डेट शीट जारी कर दी गई है जिसमें आपका जो एग्जामिनेशन है उसमें गैप दिया गया है ताकि प्रिपरेशन में आसानी रहे। और अभी तक के नोटिफिकेशन के हिसाब से आपके एग्जाम ऑफलाइन मोड में ही होंगे। और बच्चे कुछ कह रहे हैं कि 4 अगस्त को फैसला आएगा तो उसकी वेट कर लीजिए, लेकिन मेरे को जहां तक लग रहा है तो ऑनलाइन के चांसेस बहुत कम लग रहे हैं, इसलिए अपने प्रिपरेशन अच्छे से रखिए। और पैटर्न जो अगर हम देखा जाए कि किस टाइप का एग्जामिनेशन पैटर्न होगा तो उसका अभी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। अगर किसी स्टूडेंट को पता है तो वो कमेंट सेक्शन में लिखिए ताकि और स्टूडेंट को भी हेल्प मिल पाए कि पैटर्न किस टाइप का आएगा। अगर मेरे से पूछा जाए तो पैटर्न जो होगा वैसा ही होगा, उसमें चॉइसेस ज़्यादा दी जाएंगी, जिससे आपको क्वेश्चन पेपर में अगर आपने कम यूनिट भी कर रखी हैं तो भी पूरा 100% क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं और उसमें चॉइसेस ज़्यादा होने का यही फ़ायदा है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ जो रिवाइज डेट शीट है, रिवाइज डेट शीट जो की गई है वो एक तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट की रिवाइज डेट शीट, क्योंकि अभी जो पेपर की एग्जामिनेशन डेट शीट आई है वो फाइनल की आई है, और फर्स्ट ईयर स्टूडेंट की उम्मीद है कि उन्हें प्रमोट कर दिया जाएगा। इसी टाइप से जो डिप्लोमा वोकेशनल कोर्सेज हैं उनकी जो डेट शीट थी उसको भी शेड्यूल जो किया गया है वो रिवाइज कर दिया गया है। और फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर डी फार्मेसी के पेपर होंगे, इसलिए उन दोनों की भी डेट शीट को रिवाइज किया गया है। अगर आप डेट शीट देखें तो ये देखिए डिप्लोमा की अगर हम डेट शीट देखें, आर्किटेक्ट की और इन सब की डेट शीट दे दी गई है, जिसे आप H S B T dot O R G dot in में जाकर अपनी डेट शीट को देख सकते हैं। और इसी टाइप से फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर जो फार्मेसी के स्टूडेंट हैं, अगर हम फर्स्ट ईयर फार्मेसी की देखा जाए तो 9 अगस्त 2021 फार्मास्यूटिक 1 का पेपर है। इसी टाइप से सेकंड ईयर के फार्मेसी के स्टूडेंट का फार्मास्यूटिक 2 का एग्जामिनेशन जो है वो 9 अगस्त 2021 इवनिंग में है। और जो मॉर्निंग शिफ्ट का एग्जाम होगा वो 10 से 1, इवनिंग शिफ्ट के एग्जाम की जो डेट है, टाइमिंग है वो है 2 से 5। इसी टाइप से वोकेशनल की अगर हम डेट शीट देखें तो वो भी रिवाइज कर दी गई है और उसकी जो डेट शीट का टाइमिंग है वो 10 से 1 है वोकेशनल में, वो भी 9 अगस्त से पेपर स्टार्ट हो रहे हैं। और उसमें भी जो एग्जामिनेशन होंगे उसमें आपके जैसे ये डेट शीट दी गई है बैंकिंग फाइनेंस का, software development, automotive, manufacturing technology, food processing, जो जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं लेवल 5 के और सेमेस्टर सेकंड के एग्जामिनेशन, क्योंकि फाइनल ईयर के सेमेस्टर एग्जामिनेशन का हो रहा है, दस तक, 10 से 1 बजे तक का टाइमिंग होगा और आपका मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जाम होगा। तो ये लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ताकि मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ। और एग्जाम के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। अगर ऑनलाइन एग्जाम होंगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब HSBTE जो है वो आपके ऑफलाइन एग्जाम ही लेगा। So thanks for watching and please like, share and subscribe my channel for latest information.